बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा बस कर दें अब। हम सिस्टम्स के बारे में डिस्कशन कर रहे थे और बेटा बस कर दें। सिस्टम्स के बारे में एक कंट्रोल के एतबार से सिस्टम की categories. One is called close loop control. Close loop control systems हम किस तरह के सिस्टम को बोल रहे हैं कि कोई ऐसा सिस्टम जिसके अंदर हम एक लूप बना दें, सिस्टम को ये बता दें कि जैसे आपके घर में वाटर टैंक लगा हुआ है, आपने उसके अंदर एक ऑटो स्विच लगा दिया और एडजस्टमेंट कर दी, जब वाटर लेवल ये रह जाए तो मोटर ऑन हो जाए और जब ये हो जाए तो ऑफ हो जाए। अब ये सिस्टम इस बैंडविड्थ में, इस लूप में काम किए जा रहा है, किए जा रहा है, किए जा रहा है। या जैसे आपने एसी को इस वक्त हम अगर हमारे रूम में जो एसी चल रहे हैं, हम जब उसका बेटा बस कर दें अब आप लोग भाई, हम उसकी टेम्परेचर को एडजस्ट कर दिया। हमने कहा यार जब रूम का टेम्परेचर 26 हो जाए तो एसी ऑफ हो जाए और जब टेम्परेचर इतना हो जाए तो एसी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाए। या आपके घर में जो गीज़र लगा हुआ है वहाँ भी थर्मोस्टेट ऐसे ही लगा हुआ है, ठीक है ना। ऐसे तमाम सिस्टम जो किसी ऐसे लूप में, अब सिस्टम को कोई गर्ज नहीं है कि बाहर गर्मी ज़्यादा हो गई है, कम हो गई है, आज बारिश है, आज बारिश नहीं है, क्लास में बच्चे ज़्यादा बैठे हैं, क्लास में बच्चे ज़्यादा नहीं बैठे हैं, उसे कुछ समझ नहीं आ रही है। उसे जो कमांड हमने दी है वो उसके मुताबिक काम किए जा रहा है। घर में मेहमान ज़्यादा आ गए हैं, हमें लग रहा है कि यार नहीं मेहमान ज़्यादा हैं, हमें वाटर टैंक में ये लेवल यहाँ की बजाय यहाँ कर देना चाहिए। ये सिस्टम ये नहीं कर सकता। ये सिस्टम सिर्फ लूप के मुताबिक काम कर रहा है, एनवायरनमेंट से डाटा नहीं ले रहा, बल्कि जो डाटा हमने इसे फीड किया है उसको लेकर चल रहा है। Close loop control has inbuilt control very much like thermostat in a heating system. They are not responsive to change in the environment. यार आजकल लोड शेडिंग ज़्यादा हो रही है तो सिस्टम को नहीं पता चल रहा है लोड शेडिंग ज़्यादा हो रही है तो मुझे अपना कोई वाटर लेवल चेंज करना है। सिस्टम से इनपुट नहीं ले रहा। हाँ आप इंटरवीन करेंगे तो ये चेंज हो जाएगा। बाहर बारिश शुरू हो गई, मौसम अच्छा हो गया, एसी को कुछ नहीं पता चल रहा। हाँ आप थर्मोस्टेट को एडजस्ट करेंगे तो पता चलेगा। इस तरह के सिस्टम को हम क्या कह रहे हैं? Close loop system. Business example which have inbuilt control is a stock और credit control system where system automatically check. अभी आपने शायद <clears throat> पढ़ा नहीं होगा, एक लफ्ज़ शायद लफ्ज़ की हद तक बोल दिया, इन्वेंट्री कंट्रोल सिस्टम अकाउंटिंग में बोला है कि नहीं बोला अभी? अच्छा चले नहीं बोला तो हम ऐसे एग्जांपल ले लेते हैं, हम ऐसे एग्जांपल ले लेते हैं। ये कोई एक मेडिकल स्टोर की शेल्फ है। अब मेडिकल स्टोर वाले ने कोई एक सिस्टम बनाया हुआ है जिस जिस कंप्यूटर के ऊपर वो बहुत सारी मेडिसिन सेल कर रहा है, उसने कोई एक सिस्टम डिज़ाइन कर रखा होगा। मसलन उसके पास पैनाडोल के पचास पत्ते पड़े हुए हैं, उसने अपने सिस्टम में रखा हुआ है कि जब दस रह जाएं तो मैं नया ऑर्डर प्लेस कर दूंगा, ठीक है ना। कंप्यूटर में जब भी वो सेल डालता है उसके पास आ रहा है कि कितने रह गए, कितने रह गए। जब टेन टच हुआ तो कंप्यूटर ने फ़ौरन एक मैसेज जनरेट किया कि पैनाडोल का ऑर्डर कर दें। ये क्या है? इन्वेंट्री कंट्रोल सिस्टम। उसने निज़ाम बना रखा है, जिस पैनाडोल का ऑर्डर देता है उसे बताया हुआ है कि जब भी मैं पैनाडोल का ऑर्डर दूंगा आपने पचास पैनाडोल मुझे भेज देने, पचास पैक भेज देने। अब ये सिस्टम ऑटोमेटिकली बिल्कुल ऐसे ही चल रहा है जैसे ये हमारी टैंकी का सिस्टम चल रहा था, जैसे हमारे एसी का सिस्टम चल रहा था। इसी तरह आपने एक सिस्टम बनाया, क्रेडिट सेल तो आपने पढ़ी है ना। आपने एक बंदे को कहा कि भाई हम आपको ना रुपीज़ वन मिलियन तक का क्रेडिट दे देंगे। उसने शुरू में चीज़ें खरीदनी शुरू की, क्रेडिट क्रेडिट क्रेडिट। अब दस लाख उसकी तरफ आ गए। अब वो फिर आ गया, कहता सर दो लाख की चीज़ें चाहिए। अब उसकी लिमिट दस लाख की थी। अब आप सिस्टम में एंट्री डालते हैं, सिस्टम में एंट्री नहीं ले रहा। अब आपसे कहते हैं यार अच्छा दो लाख की चीज़ें लेनी है, ऐसा करो दो लाख कैश जमा कराओ पिछले में से, तुम्हारी क्रेडिट लिमिट में दो लाख का लिमिट आ जाएगी, मैं तुम्हें दो लाख और सेल दे दूंगा। यानी अब जितना, अब माल कितना मिलेगा, जितना पिछले पैसे देते जाओगे उतना माल आगे लेते जाओगे। ये सारी एग्जाम्पल कौन से सिस्टम की हैं? Close loop system. Close control is most suitable for the type of system which is stable. Stable का मतलब होता है एक ऐसा सिस्टम जिसकी ना हम, हमें पता है कि बस निज़ाम ऐसे ही चल रहा है, कोई एकदम से बहुत बड़ी चेंज नहीं आ जाती। कोई बड़ी चेंज आएगी तो हमें इंटरवीन करना पड़ेगा। मसलन खुदा ना खास्ता डेंगू फैल गया तो फिर मेडिकल स्टोर वालों को डेंगू से रिलेटेड जो मेडिसिन का स्टॉक है वो क्या करना पड़ेगा, बढ़ाना पड़ेगा। कोविड आ गया तो कोविड से रिलेटेड बढ़ाना पड़ेगा कोई और, लेकिन नॉर्मल स्टेबल चल रहा है जी, स्टेबल चल रहा है, बार बार चेंज नहीं आ रही है। जैसे एसी, जैसे घर का टैंकी का सिस्टम, जैसे हमारे कोई और इन्वेंट्री का सिस्टम, वो कह रहे हैं आम तौर पर हम वहीं ये लगाते हैं जो बड़ा चेंजिंग एनवायरनमेंट हो, तो वहाँ तो हम सिस्टम को फिक्स नहीं ना कर सकते।
अच्छा जी, system which exist in in a relatively dynamic environment are not suitable. अच्छा, एक है स्टेबल के वर्सेस जो दूसरा टर्म इस्तेमाल की वो क्या है? डायनामिक, चेंजिंग एनवायरनमेंट। वो कहते हैं भाई यहाँ तो एक लम्हे में हालात बदल जाते हैं, आप कह रहे हो हम सिस्टम में लिख देंगे। वो कहता है फिर नहीं, फिर यहाँ क्लोज लूप सिस्टम नहीं चलेगा, क्योंकि क्लोज लूप सिस्टम तो कहाँ चलता है? स्टेबल एनवायरनमेंट में। ठीक है। अच्छा जी, अब इसके मुकाबले में एक दूसरी बात करने लगे, open loop control system do not have inbuilt control as it come from the outside the system, no thermostat. Business example would be whole organization. Open control system are responsive to the environment and they often involve interaction from user. वो कहता है कि ये system responsive to the environment नहीं है, ठीक है ना, not responsive to the environment, ये रिस्पॉन्सिव टू the environment है। एनवायरनमेंट में चेंज आई तो सिस्टम ने खुद ही प्रिडिक्ट कर ली और उसके मुताबिक काम करना शुरू कर दिया, ठीक है ना। जब हम बिजनेस के एंगल से बात कर रहे हैं तो एनवायरनमेंट क्या है? पूरी दुनिया एनवायरनमेंट है। जिस दुनिया में हम काम कर रहे हैं वो क्या है? वो एनवायरनमेंट। <clears throat> वो कहते हैं अगर एक्सटर्नल चीज़ों के साथ इंटरेक्शन से सिस्टम ने बनना है तो फिर क्या है? ओपन सिस्टम है, ओपन कंट्रोल सिस्टम है। और अगर आप कहते हैं नहीं यार बस हमारा ये सिस्टम है, बाहर जो हो रहा है होता रहे, तो ये कौन सा सिस्टम है? Close loop. अगर हम एनवायरनमेंट से फीडबैक लेकर चल रहे हैं तो ये ओपन सिस्टम है, और अगर एनवायरनमेंट से सिस्टम नहीं ले रहे हैं तो ये क्या है? क्लोज सिस्टम है। मसलन लोगों के घरों में अगर हाइब्रिड सोलर सिस्टम लगा हुआ है, ठीक है, <clears throat> हाइब्रिड सोलर सिस्टम में क्या होता है, एक आपने सोलर पैनल ऊपर लगा रखे हैं, जो अगर लाइट बिजली रोशनी अच्छी है, जैसे आज बड़ा अच्छा सनी डे है भाई, तो आज सोलर सिस्टम मैक्सिमम प्रोडक्शन दे रहे हैं, ठीक है। अच्छा, लेकिन रिलेटिवली परसों का जो दिन था वो स्मोक ज़्यादा था लाहौर में, तो उस दिन सोलर ज़्यादा अच्छा काम नहीं कर रहे थे। अब क्या कर रहा है, ये ओपन सिस्टम है, ये सिस्टम, इसका जो इन्वर्टर है ना, ये सिस्टम है, ये क्या करता है, पहले चेक करता है मुझे यहाँ से कितनी बिजली मिल रही है, वहाँ से बिजली ले लेता है। फिर देखते हैं मेरे पास बैटरीज में कितनी बिजली है, वहाँ से बिजली ले लेते हैं। फिर जो आप घर में यूज़ कर रहे हो आपको बिजली देता जाता है। अगर अचानक से बादल आ जाएं तो आपको कुछ नहीं करना पड़ता, ये सिस्टम खुद ही open system, open control system होने की वजह से क्या करता है, बैटरी से बिजली ज़्यादा लेनी शुरू कर देता है, यहाँ से कम आ रही है। एक वक्त आता है कहता है नहीं नहीं बैटरी से बिजली नहीं चाहिए भाई, यहाँ से ही पूरी बन रही। ये ऑटोमेटिकली करता जा रहा है, करता रहा है। सुबह को और तरह बिहेव करता है, दोपहर को और तरह करता है, शाम को और तरह करता है। इस सिस्टम को हम क्या कह रहे हैं? Open system. क्यों?
ये एनवायरनमेंट से चेंज हो रहा है। अभी बारिश शुरू हो जाए, इसे पता चल जाएगा अब सोलर से कोई बिजली नहीं आ रही है, सारी बिजली मुझे या वापडा से लेनी पड़ेगी या अपनी बैटरी से लेनी पड़ेगी। ऐसा सिस्टम जो क्या करे, इंटरेक्ट करे विद the environment और अपनी वैल्यूज चेंज करता जाए, उसको हम क्या कह रहे हैं? ओपन लूप सिस्टम। क्लियर होगी बात? जबकि उसी घर में जो गीज़र लगा हुआ है वो ना बारिश देख रहा है, ना मेहमान देख रहा है, कोई चीज़ नहीं देख रहा। बात समझ आ रही है? अच्छा जी, दो चीज़ें आ गई। Element of a control system, वो कहते हैं ये जो कंट्रोल सिस्टम है, जो हम सारी बातें कर रहे हैं, ये सिस्टम कैसे बनेंगे? कोई भी सिस्टम, वो कहता है यार इसमें एक तो अहम बात होगा, इनपुट डाटा होगा, प्रोसेसिंग हो रही होगी, आउटपुट डाटा होगा, फिर एक सेंसर होगा सिस्टम में लगा हुआ, क्या करेगा? Measure the output from the, और एक कंपेरेटर होगा, ये क्या करेगा? Compare the new value with that of standard. और एक स्टैंडर्ड होगा, स्टैंडर्ड क्या? प्री डिटरमिन्ड जो हमने किया हुआ होगा, जो सिस्टम ने किया होगा। एक अफेक्टर होगा जो फीडबैक लेगा कि भाई घर में बिजली इस वक्त, ऐसे सोचें, घर में इस वक्त हमने चीज़ें चलाई हुई हैं और 4500 वॉट जो है ना बिजली कंज्यूम हो रही है। अब ये सारे सेंसर अफेक्टर फ़ौरन मिलके क्या देख रहे हैं कि यहाँ से कितने वॉट बिजली आ रही है। फ़र्ज़ किया यहाँ से 2500 वॉट आ रही है, तो ये फ़ौरन सिस्टम क्या कर रहा है, रिमेनिंग या बैटरी से या वापडा से लेना शुरू कर रहा है। ये सारी चीज़ें आपस में कोऑर्डिनेशन से इंटरलिंक होकर ये निज़ाम चल रहे हैं। तो इस तरह से निज़ाम को हमने दो हिस्सों में बांट लिया, open loop versus close loop. Clear हो गई बात जी? Then आ गया एलिमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन सिस्टम। वो कहता है यार भाई की एलिमेंट क्या है? सबसे पहले डेटा, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। डेटा का आपका लफ्ज़ पता है हमें, किसको कहते हैं? अनऑर्गेनाइज। अनऑर्गेनाइज मसलन अभी मिस जो है आपसे क्या कलेक्ट कर रही थी? डेटा। किसकी रजिस्ट्रेशन हो गई, किसकी नहीं हो गई, बच्चे से हर एक से इंफॉर्मेशन ले ली, अब वो सारा चिट पे पड़ा हुआ है। ये क्या है? डेटा अनऑर्गेनाइज। इसे जाके हमने एक्सेल में फीड कर लिया। अब हमने देखा जी अच्छा जी टोटल कितने रजिस्टर्ड हो गए, कितने नहीं हो गए, कितनों की फीस जमा होनी रहती है, कितनों को वो जो आपको कोड आना था ओटीसी, वो उनका मसला आ रहा है, वो आ रहा है, ठीक है ना। अब हमने अच्छा अल्फ़ाबेटिकली भी अरेंज कर लिया। अब ये क्या बन गया? इंफॉर्मेशन। जैसे ही डाटा को किसी मीनिंगफुल वे में हमने ऑर्गेनाइज कर लिया तो वो क्या बन गया? इंफॉर्मेशन।
Raw unorganized data process into meaningful and useful information for अब हम उसका कोई यूज़ ले सकेंगे कि अच्छा यार ये छः बच्चे हैं जिनकी एनरोलमेंट रहती है, यार इनको छः को बुलाओ भाई, क्या कर रहे हो तुम, इन्हें शायद सेंसिटिविटी का अंदाज़ा नहीं होगा, हमें तो होना चाहिए ना। अब उससे कोई मीनिंगफुल इस्तेमाल निकलेगा। तो एक एलिमेंट सबसे अहम क्या आ गया? डेटा। दूसरा आ गया database. What is the difference between data and data? Database हम किसे कह रहे हैं? जहां डाटा रखा हुआ है, जहां डाटा सेव किया हुआ है, डाटा उस इंफॉर्मेशन को कह रहे हैं, ठीक है ना। और जहां वो डाटा रखा हुआ है उस जगह का नाम क्या है? डेटाबेस, ठीक है ना। जैसे घर में आपने ग्रोसरी की आइटम रखी हुई है और जहां रखी हुई है उस जगह का नाम क्या है? स्टोर, ठीक है ना। अब स्टोर में चीज़ें पड़ी हैं, जो चीज़ें पड़ी हैं उनका कोई अलग अलग नाम है, घी है, चीनी है, फलां है, फलां है। तो एक है डाटा, दूसरी क्या चीज़ है? डेटाबेस। और अब एक तीसरी चीज़ है, that is database management. घर में एक चीज़ पड़ी है, कोई अचानक चीज़ की ज़रूरत पड़ गई, कोई घर में चीज़ टूट गई, वालिद साहब ने कहा यार वो पिछली दफ़ा हम ग्रॉसरी के साथ एल्फी लेकर आए थे, कहते हाँ हाँ लेकर आए थे, कहते कहाँ पड़ी है? कहते यही तो मसला है, यही तो नहीं पता चल रहा पड़ी कहाँ है। अब ढूंढ रहे हैं, इधर ढूंढ रहे हैं, उधर ढूंढ रहे हैं, उधर ढूंढ रहे हैं, मिल नहीं है। ये सब कह रहे हैं कि हाँ जी आई हुई थी। उस एल्फी के आने का कोई फ़ायदा है? कोई फ़ायदा नहीं। ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜੋ ਕੰਮ ਨਾ ਆਇਆ ਔਖੇ ਸੌਖੇ ਵੇਲੇ, ਉਸ ਬੇਫਾਇਦੇ ਸੰਗੀ ਕੋਲੋਂ ਬਿਹਤਰ ਯਾਰ ਅਕੇਲੇ, ठीक है ना। तो, तो जो चीज़ वक्त में नहीं मिलेगी उसका तो कोई फ़ायदा नहीं है। जो दोस्त वक्त पे काम नहीं आएगा उसका तो कोई फ़ायदा नहीं है। अब डाटा कंप्यूटर में बिलियंस ऑफ चीज़ों का डाटा हमने रखना है ना। अब जब चाहिए तो कैसे मिलेगी? अब एक सॉफ्टवेयर चाहिए जो चीज़ को जल्दी से क्या कर दे, रिट्रीव कर दे। That is called database management system. ऐसे समझें, इसको पिक्चर से समझते हैं पहले, फिर रीड करते हैं। ये कंप्यूटर सिस्टम चल रहा है, ये हमारा कोई डाटा है जो हम कंप्यूटर में फीड कर रहे हैं, पहले रॉ शक्ल में, फिर उसका कोई मीनिंगफुल शक्ल निकाल लेते हैं। अब उसे स्टोर कहाँ करें, स्टोर कहाँ करें? वो जो हार्ड ड्राइव है वो क्या एक किस्म की इस वक्त कर रही है, डेटाबेस। अब मैं यहाँ सिस्टम पे बैठा हूँ, अब मैं सिस्टम से पूछ रहा हूँ कि यार मुझे ये बात बताओ। अब एक सॉफ्टवेयर चाहिए जो मेरी क्यूरी को उस डेटाबेस में से निकाल कर मुझे बताए कि जनाब जिन बच्चों की एनरोलमेंट हो गई है वो ये हैं, जिनकी होनी रहती है वो ये हैं, जिनकी फ़ीस पे हो गई है वो ये हैं, जिनको मोबाइल पे मैसेज ना आने की प्रॉब्लम आ रही है वो ये हैं। ये काम कौन करेगा? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। लेकिन ये मैनेजमेंट सिस्टम क्या करता है? ये और भी बहुत सारे काम कर देता है। जैसे हमें आपको ऑनलाइन लेक्चर कोई देना है, आप टेस्ट दे रहे हैं, इसको बोलते हैं L M S, learning management system. अब जब एक सिस्टम बनाया तो उसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी। यार इसमें टेस्ट भी कंडक्ट हो सकें, ये टेस्ट ऑटो चेक भी हो सकें, फलां काम भी हो। इसी तरह ही डेटाबेस मैनेजमेंट क्या करता है? डाटा को स्टोरेज की में हेल्प करता है, डाटा को रिट्रीव करना, यानी स्टोर हुए में से जो काम की बात अब मैं पूछ रहा हूँ उसको ढूंढ के निकालना, डाटा की एडमिनिस्ट्रेशन, डाटा में से रिपोर्ट्स करना, डाटा में से कोई क्यूरीज लेना, डाटा की कोई सिक्योरिटी, कोई भी बंदा मुंह उठा के ना डाटा तक पहुंच जाए। Only authorise person can access to the data. आप एज अ स्टूडेंट <clears throat> एनरोल है मेरे पास राइज के लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में, क्या आप वहाँ पे मौजूद वीडियोस को डिलीट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। आप टेस्ट को खुद से एडिट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। आप कोई टेस्ट अपलोड कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि डाटा की कोई सिक्योरिटी लगी होगी। सिक्योरिटी में हम क्या करते हैं, हम पहले डाटा की ना एक लिस्ट बना लेते हैं, ये काम, ये काम, ये काम, ये काम, ये काम। अब देखते हैं कौन कौन से काम किस किस को अलाउ करने हैं। एज अ स्टूडेंट आपको ये चीज़ अलाउ है, ये अलाउ है, ये अलाउ है। एज अ टी ए उसको इससे दो तीन चार बातें ज़्यादा अलाउड होंगी, उससे नीचे फिर एक बंदा होगा डाटा एडमिनिस्ट्रेटर जिसको ये सारी चीज़ें अलाउ होंगी। आप समझे, जिसके पास मास्टर की होगी इस सारे की, ठीक है ना। तो ऐसे निज़ाम ने काम करना है। अच्छा, हमारा ब्रेन भी ऐसे ही काम कर रहा है। एक है कोई चीज़ आपने याद की, जो चीज़ याद की वो डाटा है, उस डाटा को कहीं हमने सेव किया ब्रेन में, जहाँ सेव किया वो डेटाबेस मैंने। ये बात मुझे वक्त पे याद भी आ जाए। अब ये तीन काम है, तीन अलग अलग प्रैक्टिस रिक्वायर्ड है। एक प्रैक्टिस है जो चीज़ याद कर ली, समझ आ गई, याद कर ली, ओके भाई टेस्ट में याद आ रही है कि नहीं आ रही। बाद दफ़ा आपने देखा ज़िंदगी में क्या होता है, आप एग्ज़ाम में बैठे हैं, इधर आपने वो शीट वापस की है एग्जामिनर को, अभी एक हाथ आपका लगा हुआ है, एक उसका लगा हुआ है, और साथ ही वो यार ये हो गया। इसका मतलब है क्या सिस्टम ख़राब है? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम ख़राब है। डाटा में चीज़ मौजूद है लेकिन याद नहीं आ रही, उस वक्त याद नहीं आ रही जब उसको याद आने की ज़रूरत है। दुआए कुनूत याद है, किसी ने अचानक सुन ली कि यार सुनाए दुआए कुनूत, बड़ी।
हालांकि याद है, क्योंकि इन ये जो हमारा डेटाबेस मैनेजमेंट है ना, जो हमारी बॉडी का डेटाबेस मैनेजमेंट है, ये ऑनलाइन वाले बच्चे भी सुने, उनके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो लेक्चर लेट के लेते हैं, ठीक है ना। तो ये बात याद रखें, इंसान अल्लाह ने खुद ही कह रखा है कि ये जो मखलूक है ना, ये मेरी सबसे बेस्ट क्रिएशन है, अशरफुल मखलूक़ात है। अल्लाह ने जो हमारे अंदर सेंसर लगा रखे हैं ना, वो बेतहाशा लगा रखे हैं। हमारा जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है ना, वो सम टाइम पोस्चर्स भी याद कर लेता है कि ये बंदे को ये वाली बात कब चाहिए। जब आप उस फेज़ में हैं तो वो बात याद आती है, जब उस फेज़ में नहीं है तो नहीं याद आती। मसलन दुआए कनूत वितरों में याद आती है, अचानक किसी से पूछा उसे याद नहीं आती, और लोग देखो जी ये इतना, इसे दुआए कनूत भी याद नहीं। ये कोई ज़रूरी नहीं, जब मैंने आपसे अचानक पूछी तो आपको याद नहीं आई तो इसका ये मतलब नहीं आपको याद नहीं है। अभी आपसे अत्ता याद सुने तो बात बच्चों से गलती हो जाएगी, लेकिन नहीं, जब ये नमाज के पोस्चर में उस रकत में पहुंचेंगे तो ठीक पढ़ेंगे, क्योंकि हमारी बॉडी कुछ चीज़ें पोस्चर्स के साथ सेव कर लेती है। अब वो जो बच्चे लेट कर सारे ले रहे हैं ना लेक्चर, अब अगर आई कैप ने आपको दे दिया बेड तो फिर तो आपको याद आ जाएंगी ये चीज़ें, ठीक है ना। और अगर उसने टेबल चेयर पे बिठा दिया तो वहाँ याद नहीं आएंगी। तो इससे आप सब समझें कि आपको उस पोस्चर में बैठकर पढ़ना चाहिए जिस पोस्चर में एग्ज़ाम देने हैं। ये बातें बड़ी माइनर हैं, समटाइम बच्चे को समझ नहीं आती, लेकिन आप अपनी अमूमी ज़िंदगी से देखें ये सब कुछ हो रहा है आपके साथ। कई एक बंदे का नाम नहीं याद आ रहा, यार याद ही याद ही नहीं आ रहा। अच्छा, जब उससे मिलने जा रहे हैं, जब उससे उस वक्त याद आ जाता है, क्योंकि ब्रेन को पता है कब ज़रूरत है, उस वक्त वो रिट्रीव कर देगा आपको। यही सारे काम हम सिस्टम से ले रहे हैं। हमारे पास क्या आ गया जी? Database, a software to enter, store, organize, select and retrieve data in the data. अच्छा जनाब, अब ये सिस्टम बन गया। अब हमें निज़ाम को और आगे चलाने के लिए क्या चाहिए? नेटवर्क्स चाहिए, इंटीग्रेशंस चाहिए। इंटीग्रेशन का क्या मतलब है? Provide an holistic view of data and information available within organization under different area and function. आगे हम पढ़ेंगे इसी चैप्टर में कि यार इंटीग्रेशन करनी है, क्या मतलब? हम कोई डाटा कॉमन यूज करना चाहते हैं या कोई रिसोर्स कॉमन यूज। अब ऑर्गेनाइजेशन हर बंदे को प्रिंटर नहीं देना चाहती, वो कहते हैं प्रिंटर को क्या करते हैं, नेटवर्किंग करके इन सिस्टम की क्या कर देते हैं, इंटीग्रेशन कर देते हैं। हर बंदा ये एक ही सिस्टम को इस्तेमाल कर लेगा। ठीक होगी ना बात? और फिर हमें सिक्योरिटी का इशू आएगा, सिक्योरिटीज एंड प्राइवेसीज लगानी पड़ेंगे। अब आप समझें कि राइज अपने इंटरनेट के ऊपर प्राइवेसी ना लगाए तो फिर तो कर लिया हमने इस्तेमाल इंटरनेट, फिर तो बच्चे ही सारा दिन लगे रहेंगे इंटरनेट। तो आपको अपनी सिक्योरिटी, अपनी प्राइवेसी, ये सारी चीज़ें, अब फिर अगेन ये वाला एलिमेंट आपको कॉन्सेप्चुअली बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद एहसास है कि यार आपको आपके मोबाइल पे भी सिक्योरिटी चाहिए, आपको अपने इंटरनेट पे भी सिक्योरिटी चाहिए, आपको अपने हाँ, रूम में जो बच्चे हैं हॉस्टल में रह रहे हैं उन्हें अपने रूम में भी कोई सिक्योरिटी रिक्वायर्ड है कि यार मैं अपनी चीज़ें वैल्यूएबल्स कहाँ रखूँगा, कैसे होगा। तो बिल्कुल ये सारे काम हमें किसी भी सिस्टम में रिक्वायर्ड होंगे ताकि डाटा तक एक्सेस कौन ले सके, ओनली ऑथराइज पर्सन वहां तक जा सके। अच्छा जी, फिर वो कहते हैं यार जो डाटा है ना ये दो तरह का होता है, one is called qualitative and other is called quantitative. Quantitative means which can be quantified, जिसका कोई यूनिट ऑफ मेजर हो और हम उसको मेजर करके पता चले ज़्यादा है कम है, जैसे टाइम, लेंथ, वेट, बहुत सारी चीज़ों के अब हमारे पास यूनिट ऑफ मेजर आ गए ना, लेकिन कुछ चीज़ों के यूनिट ऑफ मेजर हमारे पास नहीं है। मसलन हम कह रहे हैं जी लेक्चर समझ आ गया, तो हम कहते हैं जी कितना समझ आ गया, तो अब यूनिट ऑफ मेजर हमारे पास कोई नहीं है, कोई समझ मीटर नहीं लगा हुआ यहाँ पे कि जिससे पता लगे कि कितनी समझ आ गई है। हाँ, हम इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। आजकल हमने एक, एक तरीका ईजाद कर रखा है लोगों ने कि यार अच्छा जी आप ये बताइए आउट ऑफ फाइव कितना समझ आ गया जी, आउट ऑफ टेन कितना समझ आ गया है, जैसे आपसे फीडबैक लिया जा रहा होता है, ठीक है ना, लेकिन उसका कोई यूनिट ऑफ मेजर नहीं है हमारे पास। अच्छा, ये ज़रूरी नहीं है जिसका आज हमारे पास यूनिट ऑफ मेजर ना हो तो उसका कभी भी नहीं होगा। आज से सौ साल पीछे चले जाएं तो बहुत सारा डाटा क्वालिटेटिव था। क्वालिटेटिव का मतलब है हमें ये पता चल रहा है कि ये चीज़ ज़्यादा है और ये कम है, कितनी ज़्यादा है ये नहीं पता चल रहा। मसलन आज से सौ साल पीछे चले जाएं तो हमें ये तो एहसास हो रहा था लाइट ज़्यादा है, लाइट कम है, बादल आगे हैं आज लाइट कम है, आज सनी डे है आज लाइट ज़्यादा है, कितनी ज़्यादा है ये नहीं मेजर हो रहा था। लेकिन अब हम लाइट को मेजर कर लेते हैं। आप देखते हैं मैच में रेफरी जाके लाइट मेजर करता है कि अप्रोप्रिएट लाइट है कि नहीं है, ठीक है ना। ल्यूमिनेंस में हम लाइट को मेजर कर लेते हैं, ठीक है ना। अच्छा जी, आज से सौ साल दो सौ साल पहले चले जाएं तो हमें हवा का एहसास तो हो रहा था कि हवा चल रही है, हवा नहीं चल रही है, हवा कितनी चल रही है ये नहीं पता लग रहा था। लेकिन फिर साइंस ने तरक्की कर ली और उसका कोई यूनिट ऑफ मेजर आ गया। लेकिन जाहिर है जब हम खड़े होकर बात करें उस वक्त की कर रहे हैं, वो तमाम चीज़ें जिनका कोई यूनिट ऑफ मेजर है वो कौन सा डाटा है, और जिनका कोई यूनिट ऑफ मेजर नहीं है वो क्वालिटेटिव है। तो डाटा हमें दो तरह का मिल सकता है, कुछ क्वांटिटेटिव और कुछ क्वालिटेटिव।
Business data is all the information that is related to a company such as sale data, customer contact information and even website traffic, statistics. ये सारा कुछ क्या है? ये हमारे लिए डेटा की हैसियत रखता है। इसमें से कुछ चीज़ें मेजरेबल हैं और कुछ चीज़ें मेजरेबल नहीं हैं। और such data is processed into meaningful and useful information which is then used for specific purposes such as business analysis, control and decision making. Business analysis का मतलब है हम ये देख रहे हैं कि भाई हमारा कारोबार कैसा चल रहा है। मतलब कोई बंदा सेल करनी है उसको चीज़, तो देख रहा है पिछले साल कितनी सेल थी, इस साल कितनी सेल है, हम पिछले साल से ज़्यादा बेहतर हैं, कम बेहतर हैं, तो इसको क्या कह रहे हैं, बिजनेस एनालिसिस। और कंट्रोल का मतलब है पिछले महीने कितना बिल आया था, इस महीने कितना आया, कोई कंट्रोल लगाना चाह रहे हैं। और डिसीजन मेकिंग का मतलब है पहले ये चीज़ कितने की आई थी, अब कितने की आएगी, अब डिसीजन लेना है किससे, एक्स से ख़रीदूँ या वाई से ख़रीदूँ। लेकिन ये सारा काम कैसे हो रहा होगा? डाटा के एनालिसिस से हो रहा होगा। और आपको पता है आजकल तो <clears throat> अब एक नई साइंस ईजाद हो गई है, that is data sciences. Data analyst एक बंदा आना शुरू हो गया है जो क्या करता है, वो कहता है यार मैं आपके डाटा में से आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपने कभी सोच भी नहीं रखी थी, आपके वहमो गुमान में भी नहीं थी। मैंने शायद आपको पहले भी वो एग्जांपल दे दी थी ना कि आप बाज़ दफ़ा किसी चीज़ का ऐसा एनालिसिस करते हैं, मसलन <clears throat> फ़र्ज़ करें राइज अपने डाटा का एनालिसिस नहीं करता, let's assume rise ने एक डाटा एनालिस्ट हायर किया, उसने कहा सर आप हमें ना बच्चों की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें, कौन कौन से बच्चे आपके पास पढ़ रहे हैं, किस किस शहर से आए हुए हैं पढ़ने के लिए। अच्छा जी, अब हमने उसको डाटा प्रोवाइड कर दिया, उसने एक एनालिसिस किया कि यार सबसे ज़्यादा किस शहर से बच्चे पढ़ने आए हुए हैं और सबसे कम किस शहर से पढ़ने आए हुए हैं, या अमूमन वो टॉप फाइव सिटीज़ कौन से हैं जहाँ से ज़्यादा बच्चे आ रहे हैं, या वो लोएस्ट फाइव सिटीज़ कौन से हैं जहाँ से बच्चे कम आ रहे हैं। तो ये एक नई बात पता चलेगी कि यार अच्छा जहाँ से बच्चे आ रहे हैं इसका मतलब है यार इन एरियाज़ में राइज़ की पॉपुलैरिटी, राइज़ की फेम बेहतर है, इसका मतलब है वहाँ और काम किया जाए तो वहाँ से लोग आ रहे हैं पढ़ने, और जहाँ से नहीं आ रहे इसका मतलब है यार वहाँ फोकस करने की ज़रूरत है। या तो वहाँ लोगों को सीए का नहीं पता है, या राइज़ का नहीं पता है, या राइज़ का इंप्रेशन उनकी नज़र में चेंज है। तो आपको फ़ौरन एहसास होगा कि यार इस पे काम करना चाहिए। अगर आप डाटा का एनालिसिस नहीं कर रहे तो फिर आप ऐसे बच्चों को देखकर मुतमईन हो रहे हैं कि यार अल्हम्दुलिल्लाह क्लासेस तो भरी हुई हैं, हमारे पास जगह नहीं है, हर हफ्ते एक बैच आ जाता है और हमें बैच क्लोज करना पड़ा। आप सिर्फ ये ही एनालिसिस कर रहे हैं।
जैसे ही आप डाटा का डीप एनालिसिस करेंगे तो आपको फिर और बातें पता चलेंगी, फिर उससे अगली बात पता चलेगी, फिर उससे अगली बात पता चलेगी। तो कभी बड़े पेपर में चलेंगे तो वहाँ आप डाटा का एनालिसिस करना सीखेंगे कि जनाब ये बात ऐसे देखनी है। एक कैफ थ्री में पहुँचेंगे तो डिसीजन मेकिंग एक पूरा टॉपिक पढ़ेंगे कि यार ये डिसीजन लेना है कि ये काम मैं करूँ कि ना करूँ, ये डिसीजन लेना है कि मोबाइल मैं कैश पे ख़रीद लूँ या किस्तों पर ख़रीद लूँ, ये डिसीजन लेना है कि एसी हम कैश पे ख़रीद लें या किस्तों पर ख़रीद लें। अब डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन ने डिसीजन लेने हैं, तो ये सारे काम करने के लिए आपको क्या चाहिए? डाटा चाहिए, डाटा का एनालिसिस चाहिए और उससे ये सारे काम हो रहे होंगे। फिर डेटाबेस की बात हमने कर ली है कि जहां डाटा को हम सेव करेंगे, जैसे डाटा को स्ट्रक्चर करेंगे वैसे ही डाटा जो है वो आगे चल रहा होगा। जी फीडबैक लेना, तो फीडबैक तो नॉन क्वालिटेटिव है कि क्वांटिटेटिव है? तो ये जो अभी हम पढ़ रहे थे, अगर हमें वो समझ मीटर कहीं से मिल गए तो फिर तो क्लास में समझ मीटर लगा देंगे, खुद ही पता चल जाएगा आपको समझ आ रही है कि नहीं आ रही, ठीक है ना। लेकिन अभी फ़िलहाल क्योंकि वहाँ तक नहीं पहुँचे तो फिर क्वालिटेटिव है, तो इसलिए फिर फीडबैक की टेक्निक से करना पड़ेगा। आज ही आज ही कल इंशाअल्लाह ताला यहाँ से फर्दर आगे चलेंगे हम लोग।